आज मैं आप लोगों को बताऊंगा कि laptop के display को सही तरीके से कैसे साफ करना है। हाय गाइस, मेरा नाम है कृपेश आडवाणी और यहाँ पर मैं लैपटॉप्स के रिलेटेड वीडियोस बनाता रहता हूँ। तो laptop को बहुत सारे लोग गलत साफ करते हैं, इसीलिए मुझे एक ये बेसिक से टॉपिक के ऊपर video बनाना पड़ रहा है। ऑब्वियसली laptop एक एक्सपेंसिव मशीन होती है, पचास हज़ार, एक लाख, दो लाख तक आते हैं, तो आपको उससे सही से clean करना आना चाहिए, नहीं तो फिर आपको एक साल बाद प्रॉब्लम आना शुरू हो सकती है। तो सबसे जो इसमें इम्पोर्टेंट पार्ट होता है clean करने का, वो रहता है display. Display में बहुत सारे लोग क्या गलती करते हैं कि या तो एकदम उसको गीले कपड़े से पोंछते हैं, गलत कपड़े का यूज़ करते हैं एंड ये उस पर बहुत सारा प्रेशर डाल देते हैं। ये तीनों चीज़ें हमें नहीं करनी है। तो जो सबसे पहली चीज़ हमें करनी है, हमें लेना है कुछ माइक्रोफाइबर क्लॉथ्स को। मैं उसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। किस टाइप के होते हैं ये? इस टाइप के माइक्रोफाइबर क्लॉथ्स होते हैं। मैंने अलग-अलग पर्पस के लिए अलग-अलग माइक्रोफाइबर क्लॉथ्स लेके रखे हैं। आप लोग भी एटलीस्ट तीन ले लीजिएगा। एक ये वाला जो है, ये है मेरी स्क्रीन और display को clean करने के लिए। मैं इस, इस क्लॉथ से अपने सारे डिस्प्लेस को clean करता हूँ, सारे लैपटॉप्स को clean करता हूँ, मॉनिटर्स को clean करता हूँ। एंड ये जो है, ये मेरे डेस्क के लिए रहता है, डेस्क क्लीनिंग के लिए, फर्नीचर क्लीनिंग के लिए मैं इस क्लॉथ का यूज़ करता हूँ। एंड इसका यूज़ मैं बॉडी को साफ़ करने के लिए यूज़ करता हूँ। मेरी बॉडी नहीं, laptop की बॉडी हो गई, सीपीयू हो गया, उसका यूज़, उसको जो मैं साफ़ करता हूँ वो इस क्लॉथ से करता हूँ। तो आप लोग भी ऐसे तीन तरह के क्लॉथ का यूज़ कर सकते हैं। तो अब इसको clean कैसे करना है? Clean करना बड़ा ही सिंपल है। जैसे आप लोग अपने कपड़े से करते हो वैसे ही इस माइक्रोफाइबर क्लॉथ से भी करोगे। डायरेक्शन ठीक कोई सा भी आप लोग ले सकते हो। नाउ टॉवल मत यूज़ करना, टॉवल अलग होता है, माइक्रोफाइबर क्लॉथ अलग होता है। उसके बाद पीछे इसको सपोर्ट दो, इसके ऊपर पूरा वजन नहीं डालना है, पीछे इसको सपोर्ट दो एंड जेंटली रब दिस. ऐसे सर्कुलर मोशन में कर सकते हो, ऐसे भी कर सकते हो। मोशन ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है। इंपॉर्टेंट ये है कि आप इसके ऊपर एकदम बहुत प्रेशर मत दो, पीछे से इसको सपोर्ट में रखो एंड देन जेंटली रब करते जाओ, रब करते जाओ। इस तरीके से हम लोग अपने स्क्रीन को clean कर सकते हैं। इस कपड़े को गीला नहीं करना है। 99% ऑफ द केसेस में आप लोग सिर्फ इतना ही रब करोगे, थोड़ा इसको कंटिन्यूसली ऐसे करते जाओगे, रब करते जाओगे एंड आपके जितने भी यहाँ पर आपको दाग वगैरह दिख रहे होंगे वो सब साफ हो जाएंगे। अब अगर इसमें कुछ दाग हो जो नहीं निकल रहा हो, तब हम लोग क्या करेंगे, इस कपड़े को गीला बिल्कुल नहीं करना है। अगेन हम लोग क्या करेंगे, थोड़ा पानी लेंगे एंड स्क्रीन के ऊपर एकदम छोटे-छोटे स्प्रिंकल्स डालेंगे। आपने पानी ले लिया, अपना हाथ ऐसे पहले साफ कर लिया, उसके बाद ऐसे स्प्रिंकल्स डालेंगे अपने display के ऊपर एंड देन क्लॉथ का एक छोटा सा पार्ट लेंगे, पूरे क्लॉथ से साफ नहीं करेंगे, छोटा सा पार्ट लेंगे एंड देन छोटे से पार्ट से पहले एक बार इसको रब करेंगे, वो जहां पर भी आपने पानी डाला है, जहां पर भी इसके स्प्रिंकल्स गिरे हुए हैं। मोटे मोटे ड्रॉपलेट्स मत डालना, ड्रॉपलेट्स आपके display के यहाँ नीचे तक नहीं आने चाहिए, नहीं तो ये खराब हो सकता है। तो एकदम छोटे छोटे स्प्रिंकल्स डालेंगे एंड देन यहाँ से इसे रब करेंगे। अब हम लोग कपड़े को ही डायरेक्ट क्यों नहीं गीला कर रहे हैं? जब अगर आप लोग कपड़े को डायरेक्ट गीला करोगे तो ज़्यादा चांसेस है कि आप लोग यहाँ पे ज़्यादा पानी का यूज़ करोगे, ज़्यादा पानी का यूज़ करोगे तो ज़्यादा पानी display के display में जाएगा एंड ख़राब होने के चांसेस बन सकते हैं। करने को वो भी कर सकते हो, बहुत सारे लोग करते हैं, बट मेरे हिसाब से पर्सनली स्प्रिंकल्स डालना ज़्यादा बेटर ऑप्शन रहता है। तो इस टाइप से आप लोग अपने डिस्प्ले को साफ करोगे। उसके बाद जो यहाँ पे नीचे कीज़ वगैरह रहती है, इसके लिए आप लोग अपने कपड़े को थोड़ा गीला कर सकते हो। अगेन बहुत गीला मत कर देना, अगर यहाँ पे ड्रॉपलेट्स रह गई पानी की, अगर अंदर चली गई तो वो आपकी मशीन को डेफिनेटली ख़राब कर सकते हैं, वारंटी भी वॉइड हो जाएगी। पानी के केस में आपके laptop की वारंटी वॉइड हो जाती है। तो इसमें पानी लो थोड़ा सा एंड रब कर दो। इसमें यहाँ पर आप लोग प्रेशर डाल सकते हो, यहाँ पे प्रेशर डालने में ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं आएगी। सेम आप लोग बॉडी के साथ भी कर सकते हो, ज़्यादा गीला नहीं करना है, बस थोड़ा सा गीला गीला करना है। तो ये थी कुछ बेसिक टिप्स अपने laptop को clean करने के लिए। बहुत सारे लोग इसमें गलती कर देते हैं, बहुत ज़्यादा गीला कर देते हैं या गलत कपड़े का यूज़ करते हैं, कॉटन का या सिल्क का, ऐसे कपड़ों का यूज़ नहीं करना है। Microfiber क्लॉथ ले लो, सस्ते आते हैं, it is worth to invest your money in that. तो that will be all for this one. अगर आपको video अच्छा लगा तो उसको थम्स अप दे दीजिएगा और इंटरेस्टिंग वीडियोस के चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। And I will see you guys in the next one. Good bye.